Hello friends, welcome to the exam maths learning platform. दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, हम सीजीएल प्री 2022 के पेपर्स को चैप्टर वाइज डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। उनको हम डिस्कस करते रहेंगे, बट साइड बाय साइड मैंने सोचा है कि जो आपके सीजीएल मेंस के पेपर्स हैं उनको भी हम डिस्कस करते रहे हैं, ठीक है। हम इससे पहले सीजीएल मेंस 2020 के पेपर्स को डिस्कस कर रहे थे, ठीक है। अभी हम सीजीएल मेंस 2021 के पेपर्स को चैप्टर वाइज डिस्कस करेंगे। तो इसमें हम सबसे पहले जो भी आपके profit and loss के क्वेश्चंस पूछे गए थे इस पेपर में, उनको हम डिस्कस करेंगे और बहुत ही बेहतरीन कॉन्सेप्ट आपको सीखने को मिलेंगे, ठीक है। छोटा लेक्चर रहेगा बट आपको कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे सीखने को मिलेंगे, जो कि आपके लिए सीजीएल मेंस में और इवन सीएचएसएल में भी आपके लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशियल रहेंगे, ठीक है। तो आप कंप्लीट लेक्चर को देखिए और कंप्लीट लेक्चर को देखने के बाद अगर आपको कॉन्सेप्ट अच्छे लगते हैं तो ही मैं कहूंगा कि आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबा लो ताकि मैं जब भी लेक्चर अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन पहुंच जाए। लाइक का बटन प्रेस कर दीजिए, ठीक है, और शेयर कीजिए यार अपने दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा, ठीक है। तो जैसा कि आपको पता है कि 8 अगस्त 2022 को सीजीएल मेंस 2021 का पेपर हुआ था, ठीक है। मैथ का मैथ का फर्स्ट शिफ्ट में हुआ था, इंग्लिश का सेकंड शिफ्ट में हुआ था। तो हम मैथ के पेपर्स को डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, एक चीज मैं आगे बढ़ने से कहूंगा कि आप कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा, ठीक है। इस सीरीज को आप कंटिन्यू करवाना चाहते हैं या नहीं, और अगर आपको कंटिन्यू करवानी है तो कौन सा चैप्टर आप पसंद करेंगे, ठीक है। आप एडवांस मैथ को पढ़ना चाहेंगे या फिर मैंने अर्थमेटिक को उठाया, अर्थमेटिक चलने दें, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं और पहला क्वेश्चन लेते हैं। क्या कह रहा है देखिए, the cost price of an article is 2800, profit as a percentage of the selling price. देखिए ये ध्यान रखिए, ये सेलिंग प्राइस पर है, प्रॉफिट परसेंटेज कितना है, 20%, ठीक है। Then what is the actual profit in rupees. तो आप मुझे बताइए 20% का मतलब क्या होता है आपका, 1/5। अगर ये एसपी पर है तो मैं कह सकता हूं 5 क्या है मेरा एसपी, ठीक है। तो मैं इधर आपके लिए लिख देता हूं एसपी अगर मेरा 5 है जिसमें एक का प्रॉफिट है, ये क्या है मेरा प्रॉफिट, प्रॉफिट है मेरा एक का, भाई एक का प्रॉफिट है और 5 रुपए में चीज बेची है, इस 5 रुपए में एक का प्रॉफिट भी इंक्लूड है, इसका मतलब मेरा सीपी कितना हो जाएगा, कॉस्ट प्राइस 4, ठीक है। अब सवाल में कितना गिवन है आपको कॉस्ट प्राइस, 2800 रुपए, ठीक है। तो मैं कह सकता हूं कि मेरी 4 की वैल्यू 2800 गिवन है, ठीक है। तो एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी मेरी, 700 रुपए। यही आपसे पूछा था प्रॉफिट, ठीक है, ये प्रॉफिट ही तो है एक, तो मेरे को ऑप्शन सी आंसर हो जाएगा सात सौ रुपये। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखिए क्या कह रहा है, an article is sold at 25% loss, ठीक है, if its cost price is double and the selling price is increased by रुपए छह सौ साठ, then there is a profit of 20%, what is the original cost price of the article. ठीक है, देखिए 25% का लॉस हुआ है, 25% का मतलब होता है मेरा एक बटे चार, एक बटे चार। अगर मेरे को 25% का लॉस हुआ तो मैं कह सकता हूं चार की रुपए, चार की वस्तु पर मुझे एक का लॉस हुआ है। ठीक है, अगर मेरा वस्तु का सीपी सौ रुपये था तो मैंने एक के लॉस में बेचा है। ठीक है, लॉस अगर एक का है, ये 25% का लॉस हुआ है ना, तो मैं इसको 400 मान लेता हूं सीपी को, तो मेरा लॉस होगा कितने का, एक का, यानी कि 100 मान लेते हैं, और तो मेरा एसपी कितने का हो जाएगा, 300 रुपये। ठीक, ठीक है, आगे क्या कह रहा है, कह रहा है if its cost price is double, अगर मैंने कॉस्ट प्राइस को डबल कर दिया तो कॉस्ट प्राइस कितना हो गया मेरा, 800 रुपये। ठीक, ठीक है, and the selling price is increased by 660, selling price को 660 से बढ़ा दिया है। ठीक, ये रुपीज में है। Then there is a profit of पच्चीस बीस परसेंट, अगर प्रॉफिट बीस परसेंट का हो रहा है तो मुझे एक चीज बताइए, 20% का मतलब होता है मेरा एक बटे पांच। इसका मतलब मैंने पांच रुपए की चीज को मैं एक के प्रॉफिट पर बेच रहा हूं तो छह में बेच रहा हूं। ठीक है, अगर मेरा सीपी पांच है तो मेरा एसपी कितना हो जाएगा, छह। सीपी अगर मेरा पांच है तो मेरा एसपी हो जाएगा छह। ठीक, ठीक है, बड़ा ध्यान से समझते हुए चलेंगे। आप मुझे बताइए पांच की वैल्यू मुझे कितनी दिखाई दे रही है, 800। कितना गुना है, सोलह पंजे अस्सी, यानी कि एक सौ साठ गुना। तो मेरा एसपी कितना हो जाएगा, एक सौ साठ गुना सोलह छिक्के छियानवे, ठीक है, सोलह छिक्के छियानवे, नौ सौ साठ। ठीक, ठीक है, आप मुझे बताइए कि यहां से आप क्लियरली देख सकते हो कि तीन सौ रुपए की चीज को आप नौ सौ साठ में बेच रहे हो तो आपको प्रॉफिट कितने का हो रहा है आपके हिसाब से, छह सौ साठ रुपए का। बट सवाल के हिसाब से भी बोला है छह सौ साठ, यानी कि छह सौ साठ की वैल्यू छह सौ साठ है, तो आपसे ओरिजिनल कॉस्ट प्राइस पूछा है तो ओरिजिनल कॉस्ट प्राइस चार सौ की वैल्यू मेरी चार सौ हो जाएगी। यही आंसर होगा ऑप्शन तीन। मैं उम्मीद करता हूं कि कॉन्सेप्ट आपको बिल्कुल क्लियर होगा। आगे बढ़ते हैं, देखिए क्या कह रहा है, a person sells an article for a loss of 18%, ठीक है, if he increases the selling price by 144 and decreases the cost price by 30%, then there is a profit of 20%. What is the original selling price? पिछले क्वेश्चंस की तरह ही कुछ मिलता जुलता है, वहां हमसे सीपी पूछा था, यहां हमसे एसपी पूछा है। ठीक है, देखिए एक पर्सन 18% के लॉस पर बेचता है, 18% का मतलब होगा मेरा, चलिए अठारह ही, अठारह ही मान लीजिए, मान लेते हैं मैं अगर सीपी को 100 मानता हूं तो वो बेच कितने में रहा है भाई, 18 के लॉस में, तो ऑब्वियसली 82 में बेच रहा है। ठीक, ठीक है। आगे क्या कह रहा है, if he increases the selling price by 144 rupees, उसने सेलिंग प्राइस को 144 रुपीज से बढ़ा दिया, and decreases the cost price by 30%, और कॉस्ट प्राइस को उसने 30% से डिक्रीज कर दिया, 100 का 30% 30, इसका मतलब सीपी हो गया मेरा 70। ठीक, ठीक है। आगे क्या कह रहा है देखिए, then there is a profit of 20%, 20% का मतलब होता है मेरा 1/5। ठीक है, तो मैं कह सकता हूं कि 5 रुपए की चीज को वो एक के प्रॉफिट पर यानी 6 में बेच रहा है, तो यानी 5 रुपए की चीज को वो 6 में बेच रहा है। 5 की वैल्यू आपको कितनी दिख रही है, चौदह सत्तर, यानी कि 14 टाइम्स, तो 6 की वैल्यू कितनी हो जाएगी मेरी 14 टाइम्स चौदह चिंग चौरासी। अब आप मुझे बताइए मेरे हिसाब से कितना प्रॉफिट हो रहा है, मेरे हिसाब से प्रॉफिट हो रहा है 82 से 84, यानी कि कितना एसपी ज्यादा मिल रहा है, प्रॉफिट नहीं, कितना एसपी ज्यादा मिल रहा है, 2 ज्यादा, और सवाल के हिसाब से कितना ज्यादा 144, कितना गुना है 72 टाइम्स। आपसे क्या पूछा है, what is the selling original selling price, original selling price क्या था आपका 82, तो 82 की वैल्यू निकाल दीजिए, तो देखिए आपका ये हो जाएगा कितना 72 टाइम्स। ठीक, तो आपका ये हो जाएगा दो दूनी चार, यूनिट डिजिट चार। अब दो ऑप्शन तो हमारे कट चुके हैं, दो ऑप्शंस में यूनिट डिजिट चार है। ठीक है, अब आप गुना कर लीजिए, देखिए कितना बन जाएगा आपका 82 इंटू में 72, तो बनेगा आपका, पहले आप 70 से गुना कर लीजिए, जीरो जीरो सात दूनी चौदह, सात आठ छप्पन और एक सत्तावन, फिर आप दो से गुना कर लीजिए। ठीक है, तो दो दूनी चार और दो अट्ठे सोलह, तो चार छह और चार दस, सत्तावन और एक अट्ठावन और एक उनसठ, उनसठ सौ चार आपका आंसर होगा ऑप्शन 3। मैं उम्मीद करता हूं कि कॉन्सेप्ट आपको बिल्कुल क्लियर होगा। आंसर होगा आपका उनसठ जीरो फोर। ठीक, आगे बढ़ते हैं। देखिए क्या कह रहा है, the selling prices of articles A and B are same. देखिए हमें एसपी सेम गिवन है, सेम, ये इंपॉर्टेंट चीज है, ध्यान रखिएगा। A is sold at a profit of 28% and B is sold at a loss of 24%, ठीक है। If the total selling price, price of the both the articles, total SP given है आपको 48,640, ठीक है, then what is the cost price of A and B respectively, अलग-अलग हमें कॉस्ट प्राइस बताने हैं, ठीक है। देखिए अगर मैं ए, दो आर्टिकल्स हैं ए और बी, ए की बात करता हूं तो कह रहा है उसको 28% के प्रॉफिट पर बेचा जाता है। देखिए 28% का मतलब होता है मेरा सात बटे पच्चीस, ठीक है। तो प्रॉफिट पर बेचा जाता है, यानी पच्चीस रुपए की चीज को सात के प्रॉफिट पर बेचा जाता है, तो पच्चीस और सात बत्तीस। तो मैं कह सकता हूं सीपी और एसपी का रेशियो मेरा कितना आ जाएगा भाई, पच्चीस रुपए की चीज को आप बत्तीस रुपए में बेचोगे सात के प्रॉफिट पर, ठीक है। और दूसरे केस में जो बी आर्टिकल है उसको चौबीस परसेंट के लॉस पर बेचा जाता है। तो चौबीस परसेंट के लॉस का मतलब क्या है, चौबीस परसेंट का मतलब कितना हो जाएगा मेरा, छह बटे पच्चीस, यानी पच्चीस रुपए की चीज को आप छह के लॉस पर बेच रहे हो, तो यानी पच्चीस रुपए की चीज को आप उन्नीस में बेच रहे हो, ठीक, ठीक है। अब देखिए ध्यान से समझिए एक चीज, इसने बोला है आपसे कि भाई दोनों का एसपी सेम है, यहां तो हमें एसपी अलग अलग दिख रहा है, जबकि इसने बोला है कि एसपी सेम है, सेलिंग प्राइस सेम है, ठीक है। तो हमें एसपी सेम करना पड़ेगा। एसपी सेम करने के लिए आप क्या करेंगे, इसको आप उन्नीस से मल्टीप्लाई कर लीजिए, इसको आप बत्तीस से मल्टीप्लाई कर लीजिए, ठीक है। देखिए इतना गुना भाग तो आपको थोड़ा करना पड़ेगा, मेंस का पेपर है। तो गुना करेंगे तो उन्नीस पंजे पचानवे, नौ, उन्नीस दूनी अड़तीस, अड़तीस और नौ सैतालीस, ठीक है, चार सौ पचहत्तर। और यहां मैं देखता हूं तो उन्नीस दूनी अड़तीस, हासिल का तीन, उन्नीस तीस सत्तावन और तीन साठ, ठीक। दोबारा देख लीजिए, उन्नीस दूनी अड़तीस, हासिल का तीन, उन्नीस तीस सत्तावन और तीन साठ। अब इसकी गुना करेंगे बत्तीस से, तो पच्चीस दूनी पचास, पांच, पच्चीस तीन पचहत्तर और पांच अस्सी, आठ सौ। और मैं यहां देखता हूं तो उन्नीस से बत्तीस की गुना करेंगे तो इतना ही आएगा छह सौ आठ, ठीक है, ठीक है। अब ध्यान से समझिए क्या कह रहा है, if the total selling price of both the articles is four eight six four zero, ये टोटल एसपी है और मेरे हिसाब से टोटल एसपी कितना हो जाएगा, छह सौ आठ का डबल बारह सौ सोलह, ठीक है। मेरे हिसाब से टोटल एसपी हो जाएगा बारह सौ सोलह और क्वेश्चन के हिसाब से क्या होना अड़तालीस छह सौ चालीस, तो मैं कह सकता हूं कि अड़तालीस छह सौ चालीस जो वैल्यू है वो मेरी बारह सौ सोलह की है, ठीक है। तो ये डेफिनेटली कटेगा, बारह चौका अड़तालीस, सोलह चौका चौसठ, तो ये चार बार कट रहा है, ठीक है, चार और एक जीरो यानी फोर्टी टाइम्स। तो आपको सीपी निकालनी है दोनों, तो इसका फोर्टी टाइम्स करिए, ठीक है, तो बन जाएगा आपका जीरो चार पंजे बीस, दो चार सत्ते अट्ठाईस और दो तीस, तीन चार चौक सोलह और तीन उन्नीस, एक तो हो गया आपका उन्नीस हजार, ठीक है। ऑप्शन देखिए थोड़ा, देखिए कहीं भी नहीं है, एक ही ऑप्शन में उन्नीस हजार ये आंसर हो जाएगा। बाकी आप इसको भी देख सकते हैं, इसको आप चालीस से गुना करेंगे तो बत्तीस हजार आपका बनेगा। तो ये आपके दोनों सीपी है, ऑप्शन चार आंसर हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूं कि कॉन्सेप्ट आपको बिल्कुल क्लियर होगा। आगे बढ़ते हैं, देखिए क्या कह रहा है, when an article is sold at 5% discount then there is a profit of 14%, if the discount is 11% then what will be the profit. तो देखिए भाई 5% के डिस्काउंट पर बेचा जाता है, 5% का मतलब क्या होता है आपका एक बटे बीस, ठीक है। तो बीस रुपए की चीज पर आप एक का डिस्काउंट दे रहे हो, पांच बीस रुपए के एमआरपी पर आप एक का डिस्काउंट दे रहे हो, तो मैं अगर एमआरपी को 20 मान लेता हूं, चलिए 200 मान लेता हूं, ठीक है, उस पर आप 10 का डिस्काउंट दे रहे हो तो बेच कितने में रहे हो, 190 में, तो एसपी हो जाएगा आपका 190, ठीक है। रेशियो में है, कोई फर्क नहीं पड़ता, जीरो बढ़ा लिया हमने। आगे क्या कह रहा है, then there is a profit of profit of 14%, 14% का मतलब क्या होगा आपका सात बटे पचास। इसका मतलब पचास रुपए की चीज को आप सात के फायदा में बेच रहे हो, तो अगर मैं यहाँ सीपी भी साथ में लिख लेता हूं, ठीक है, तो सीपी यानी पचास रुपए, अगर मेरा सीपी पचास है तो बेच कितने में रहे हो, सत्तावन में, सात फालतू में, ठीक है, तो सत्तावन। आप क्लियरली देख सकते हो सत्तावन की वैल्यू आपको 190 दिखाई दे रही है, तो आपको सीपी निकालनी है, पचास की वैल्यू निकाल लीजिए। तो मैं कह सकता हूं कि 190 आपकी सत्तावन की वैल्यू है, मेरे को निकालनी है पचास की, ठीक, ठीक है। तो देखिए कितना बन जाएगा आपका, उन्नीस ती सत्तावन, ठीक है, तो आपका बनेगा पाँच सौ बटे में तीन। सीपी आ चुका है आपका पाँच सौ बटे में तीन, क्योंकि देखिए ये तीन नीचे है तो आप इन तीनों में तीन से मल्टीप्लाई कर लीजिए, आपका बैलेंस हो जाएगा। तो ये एमआरपी बन जाएगा आपका 600, एसपी बनेगा आपका उन्नीस सत्तावन पाँच सौ सत्तर, ठीक, और सीपी बनेगा आपका 500, ठीक, ठीक है। आगे क्या कह रहे हैं, डिस्काउंट इज 11%, अगर डिस्काउंट 11% का दिया जाता है तो देखिए अगर मैं 11% का डिस्काउंट देता हूं इस 600 पर, तो 11% इसका कितना हो जाएगा 66, तो मैंने 66 का डिस्काउंट दे दिया, तो कितने में बेचा जाएगा, ग्यारह छियासठ का डिस्काउंट देके, छियासठ का डिस्काउंट देके कितने में बेचा जाएगा, पाँच सौ चौंतीस में, ठीक। तो क्या कह रहा है, then what is what will be the profit, profit percentage में आंसर है। तो आप देखिए पांच सौ रुपए की चीज को, पांच सौ रुपए की चीज को आप पांच सौ चौंतीस में बेच रहे हो, ठीक है, तो कितने का प्रॉफिट हो रहा है, चौंतीस रुपए का। ये चौंतीस रुपए का प्रॉफिट आपको कितने पर दिख रहा है, पांच सौ पर, तो चौंतीस का प्रॉफिट कितने पर, पांच सौ पर, तो सौ पर कितना, ठीक है, दो जीरो से दो जीरो, ऊपर नीचे दो से मल्टीप्लाई करके चौंतीस दूनी अड़सठ, यानी सिक्स पॉइंट एट परसेंट आपका आंसर आ जाएगा, ऑप्शन चार। मैं उम्मीद करता हूं कि कॉन्सेप्ट आपको बहुत प्यारे लग रहे होंगे, अच्छे लग रहे होंगे। दोस्तों अगर कॉन्सेप्ट अच्छे लग रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा, लाइक का बटन प्रेस कर दीजिए, इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखिए क्या कह रहा है, mark price of an article is अट्ठाईस हजार, ठीक है।
It can be sold at one of the following ways. कौन कौन सा? पहला वे ए है, उसमें क्या एक सिंगल डिस्काउंट आपको 24% का एक सिंगल डिस्काउंट दिया जाता है, ठीक है। आगे कह रहा है दो सक्सेसिव डिस्काउंट दिए जाते हैं 16% और 26%। इसका कितना बन जाएगा इक्विवेलेंट, 16 और 10 26 माइनस में 16 इंटू में छब्बीस, सोलह, सोलह, सोलह और दस छब्बीस, तो सोलह इंटू में दस अपॉन में हंड्रेड, ठीक है। एक जीरो से एक जीरो, वन पॉइंट सिक्स घटाइए, छब्बीस में से एक जाएगा तो आपका बनेगा कितना, पच्चीस, पच्चीस में से पॉइंट सिक्स यानी कि चौबीस पॉइंट चार परसेंट का ये डिस्काउंट है। पूछा क्या है, which way will have the lowest selling price. Lowest selling price किसमें होगा, जिसमें मैक्सिमम डिस्काउंट होगा। अब मैक्सिमम डिस्काउंट ये है चौबीस परसेंट और ये है आपका चौबीस पॉइंट चार परसेंट, तो ऑब्वियसली आपका बी होगा, ठीक है। तो ए वाले के तो आप काट दीजिए, ठीक है। अब देखते हैं है कितना, ये इक्कीस दो सौ अस्सी है, ये इक्कीस एक सौ अड़सठ है, तो इसका चौबीस पॉइंट चार परसेंट। पूछा क्या है, सेलिंग प्राइस। आप देखिए भाई चौबीस परसेंट का डिस्काउंट देंगे तो बेचेंगे कितने में, छिहत्तर परसेंट में, और पॉइंट चार और घटा दीजिए तो यानी पचहत्तर पॉइंट छह परसेंट का डिस्काउंट देंगे, ठीक है, बेचेंगे पचहत्तर पॉइंट छह परसेंट में। तो आप अट्ठाईस हजार का पिछहत्तर पॉइंट छह परसेंट निकाल दीजिए, ठीक है। तो पॉइंट हटाने के लिए मैंने एक जीरो लग दी, परसेंटेज के लिए एक जीरो और, ठीक ठीक है। तो देखिए आपका तीन जीरो से ये तीन जीरो कट जाएंगे, छह अट्ठे अड़तालीस, यूनिट डिजिट हमारा आएगा आठ, तो इसमें मेरा यूनिट डिजिट जीरो है, ठीक है, ये भी कट जाएगा, यूनिट डिजिट आठ इसमें है, तो ये मेरा आंसर हो जाएगा। गुना करके आप देखेंगे इतना ही आएगा, ठीक। आगे बढ़ते हैं, देखिए क्या कह रहा है, when an article is sold for four रुपए चौवन हजार एक सौ बीस after two successive discounts of twelve percent and eighteen percent, what is the mark price of the article. तो देखिए इजी सा क्वेश्चन है। देखिए बारह परसेंट का मतलब क्या होता है आपका, बारह परसेंट का मतलब होता है आपका तीन बटे पच्चीस, ठीक, और अठारह परसेंट का मतलब होता है आपका नौ बटे पचास, ठीक ठीक है। तो अगर मैं एमआरपी और एसपी का रेशियो लिख लेता हूं, भाई पच्चीस रुपए की एमआरपी पर आप तीन का डिस्काउंट दे के बेच रहे हो तो पच्चीस एमआरपी है, तीन का डिस्काउंट दे दिया तो बेचा कितने में, बाईस में। और पचास रुपए की एमआरपी पर आपने नौ का डिस्काउंट दिया तो बेचा कितने में, फोर्टी वन में। तो पचास रुपए की चीज पर नौ का डिस्काउंट देके फोर्टी वन में बेचा है। अब आप मुझे बताइए छोटी सी चीज कि मेरे हिसाब से टोटल एसपी कितना है। देखिए इन दोनों का मल्टीप्लाई, ये है मेरा बाईस इंटू में इकतालीस और ये मेरा टोटल सीपी कितना है, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस यानी कि बारह सौ पचास। सवाल के हिसाब से टोटल एसपी कितना है, चौवन हजार एक सौ बीस। तो मैं कह सकता हूं कि ये चौवन हजार एक सौ बीस जो वैल्यू है ये बाईस इंटू में इकतालीस की है। मेरे को निकालनी है एमआरपी यानी कि बारह सौ पचास की वैल्यू। बस इसको सॉल्व कर लीजिए तो कितना बन जाएगा, देखिए आपका बनेगा।
ग्यारह से काट लीजिए पहले, नहीं तो बाईस से भी काट सकते हो। देखिए बाईस दूनी ग्यारह से काट लीजिए, ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह चौक चवालीस, एक आपका दस, ग्यारह नंबर निन्यानवे, ग्यारह दूनी बाईस, जीरो, ठीक है। और आप दो से और काट लीजिए इसको चाहो तो, दो से काटेंगे तो दो दूनी चार, दो चौक आठ, बचे दो छिक्के बारह और जीरो, ठीक है। आप क्लियरली देख सकते हो चार छिक्के चौबीस, एक छिक्के छह, यानी कि ये सिक्सटी टाइम्स कटेगा, ठीक। तो आप इन दोनों की गुना कर लीजिए, कितना बन जाएगा देखिए आपका जीरो जीरो, छह पंजे तीस, बचे तीन, बारह छिंग बहत्तर और तीन पचहत्तर हजार, ये आपका आंसर होगा ऑप्शन वन। मैं उम्मीद करता हूं कि कॉन्सेप्ट आपको बिल्कुल क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। देखिए दोस्तों ये सात ही क्वेश्चंस आपके आए थे, मैंने आपको सारे profit and loss के क्वेश्चंस करवा दिए हैं जो आपके सीजीएल मेंस 2021 में पूछे गए थे, ठीक है। ये 21 वाले क्वेश्चंस भी करने जरूरी है क्योंकि रिसेंट वाला एग्जाम है, कहीं ना कहीं इनमें से भी हमको क्वेश्चंस देखने को मिल सकते हैं इस बार के मेंस में, ठीक है। तो आप कंटिन्यूटी बना के रखिए और आपको डेफिनेटली फायदा होगा, ठीक है। कॉन्सेप्ट आपको पसंद आ रहे हैं तो चैनल लेक्चर को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है यार, शेयर करिए अपने दोस्तों में, ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा लोग जोड़िए, इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा। और कमेंट सेक्शन में आप अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा, ठीक है। और आप क्या चाहते हैं ये भी बता सकते हैं कि ये सीरीज ठीक रहेगी नहीं रहेगी, कुछ और करना है वो भी बता सकते हैं। और हर लेक्चर की पीडीएफ के लिए मेरा टेलीग्राम चैनल है, इसको आप ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। सॉल्यूशन के साथ मैं यहाँ मैं हर लेक्चर की पीडीएफ डाल देता हूँ। तो चलिए बहुत जल्द अगले लेक्चर मिलेंगे, तब तक के लिए अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रखिए। Thank you so much.